मौसम समाचार में आपका स्वागत है मौसम की लेटिस खबर पाले के लिए तुरम सब्सक्राइब करें UMP News को और कि जिले की मौसम जानकारी आप जानना चाहते हैं हमको नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं खिली देखते हैं कैसा रहेगा पुर्देश की मौसम का हाल मौसम भाग की माने तो मध्यपदेश में अगले 24 घंटों तक मौसम खराब रहेगा पुर्वी मध्यपदेश के विभरन इलाकों में तेज हवाँ और गराचमक के साथ हलकी से मध्यम बारिश और ओले पढ़ने की एलो-अलर्ट जारी हुआ है आईमडी के मुताबिक अभीभी पश्चमी हिमालाई शेत्रों और उतरपश्चमी भारत के कुछ हिस्तों पर एक पश्चमीविक्षोब ट्रफ के साथ एक्टिव है एकाने प्ररित साइकलॉनिक सेर्किलेशन, उतर पशेम उतर भारत और निचले शोब मडल स्तर परस्तित है यही नहीं समुदर जल से जेट एस्ट्रीम हवाएं उतर भारत की ओर चल रही है इन वेजर सिस्टम के सेयुक्त प्रभाव से मध्यपदेश और अजस्तान में मौसम बदल गया है उतर पदेश के कई जलों में मौसम का मिजाज लगतार बदल रहा है मौसम के तेवर में खूब बदलाव देखने को मिल रहा है बीते बिदे दिनों में हलकी से मुदा बानी होई थड़ी थड़ी हवाओं ने लोगों को सर्थी का हसास कराया है मौसम बभाग के अनुस्ता राज भी बारिश होने की संभावना है लखनओ कानपुर देहात कानपुर नगर उन्नाव अमेठी सुल्तानपुर आयोध्या राइबरेलिया मेटकर नगर बानमपकी गोंडा समेथ प्रदेश के कई जैनपदों में बारिश के साथ तेज हवाय चलेंगी मौसम बभागने अन्देश जताया है कि राजधन लखनओ कानपुर नगर नगर उन्नाव मेठी राइबरेलिया मेटकर नगर आयो थया और कुछ अन्नी जिलो में तेज हवाय चल सकती है वही प्रयाग राजवरनसी मिर्जापुर सहित को जिलो में उले गिरने की संभावना है अज मध्य प्रदेश के ग्वालियार भिंड दत्या, चतरपुर मुरैना, पन्नासतना, रिवा मौगंज, सीधी सिंग्रॉली जिलो में बादल चाय जाने के आसार है जिसके कारण तापमान में गिरावट देखी जा सकती है जबके भिंड दत्या, रिवा मौगंज, सीधी और सिंग्रॉली में गराचमा के साथ हलकी बारिश होने की संभावना है रजस्तान में सर्दी जाने के बाद अब बादलों ने डिरा डाल दिया है परदेश में परदेश में विक्षोप गजरने के बाद अब भी बादलों की आवाजा ही लगतार बानी हुई है मौसम भाग ने आज भी परदेश के आदा दर्जन जिलों में बारिश होने का नुमान जताया है आज जैपुर समेट 6,000 जिलों में हलकी बुनाबानी होने का पूरवनुमान है मौसम भाग ने दोसा अलवर भरत पुरदोल पुर करॉली और आसपास के शेतरों में बेग गरजन के साथ हलकी से मध्यम वर्षा होनी की संभावना जतायी है बिहार में मौसम ने एक बार फिर करवट ली है जिससे लोगों को फिलहाल थर्ण से वराहत नहीं मिलने वाली पटना मौसम भाग के मताबिक 23 और 24 सरवरी तक पटना समेट रज्य के कई लागों में बारिश की संभावना है बही मौसम वभाग के पूर्वनुमान के तहत राजधनी पटना समेट अन्य जिलों में तेज बारिश हो रही है मौसम भाग ने तीन दिन तक उत्तर और पुर्वी बिहार के जिलों में आंधी वज्रुपात और मेग गरजन के साथ बारिश की आशंकजताई है इसी को लेकर बिहार में लगतार भूसर दिन आसमान में बादल्ट मनड़ा रहे हैं पटना समेट कई जिलों में देर रात तक रुक रुक कर तेज बारिश हो रही है